अरे भैया, Akshay Kumar इस साल थकने का नाम ही नहीं ले रहा है यार। अपनी चौथी movie welcome to the jungle, वो बढ़िया सी फ्रेंचाइजी, शायद उसका भी कचरा करने के लिए Akshay Kumar तैयार हो गए हैं। यार Christmas के आसपास ये मूवी रिलीज होने वाली है और इसको लेकर कुछ ऐसे अपडेट पता चले हैं, मुझे अंदर की खबरें पता चली हैं। अगर तुम मूवी देखने जाने का सोच रहे हो तो तुम्हें ये सब पता होना चाहिए। तो वीडियो को पूरा देखना और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूल जाना। हाय गाइस, मैं हूं सुहानी और आप देख रहे हो filmy jaat girl. सरफिरा, खेल खेल में, बड़े मियाँ छोटे मियाँ, ये सब फ्लॉप करने के बाद अब Akshay Kumar हमें दिखाई देंगे Welcome to the jungle में। साल 2007 में इसका पहला पार्ट रिलीज किया गया था। देखो यार, खेल खेल में मुझे उनका वो वाला राजू जो हम देखना चाहते थे ना, वो वाला कैरेक्टर देखने को मिला है
ये तो कूदने वाली है। अबे ये भी तो कूदने वाला है। कौन सा बूंदिया लूटने वाला है ये?
और हो सकता है कि कुछ ऐसा ही इसमें भी देखने को मिले। तो भाई सबसे पहली जो बात मुझे पता चली है ना, वो ये है कि इस मूवी में एक दो नहीं बल्कि 48 Bollywood स्टार होने वाले हैं। इस फिल्म में Akshay Kumar, Jackie Shroff, Sunil Shetty, Arshad Warsi, Lara Dutta, दिशा पाटनी, जैकलीन फर्नांडिस, परेश रावल और रवीना टंडन। भाई पता नहीं कितने लोग होंगे, सबके नाम बताते बताते मुझे नींद आ जाएगी और वीडियो तो पता नहीं कितना लंबा हो जाएगा। तो यार 48 star cast को हैंडल करना किसी भी मेकर के लिए कोई छोटी मोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है।
Welcome. Welcome, welcome to the jungle.
और इस मूवी में ये चैलेंज लिया जा रहा है, तो मजा तो आएगा यार ये पूरी खिचड़ी देखने में। बाकी तुम बताओ कि तुम कितना ज्यादा एक्साइटेड हो Welcome to the jungle के लिए। दूसरा सबसे बड़ा अपडेट ये है कि अगर तुम्हें लग रहा था कि ये कॉमेडी टाइप मूवी होगी और इसमें कुछ भी तुम्हें इंटरेस्टिंग चीजें नहीं देखने को मिलेगी तो तुम गलत हो, क्योंकि इस मूवी में Sunil Shetty और साथ में Akshay Kumar की गैंग वॉर देखने को मिलने वाली है। अक्षय का अलग गैंग है, सुनील का अलग गैंग है और दोनों ही आपस में लड़ते लड़ते आपको और मुझे बहुत हंसाने वाले हैं। तो भाई Sunil Shetty यहाँ पर एक गैंगस्टर का कैरेक्टर प्ले करने वाले हैं, ये चीज भी मेकर्स ने कंफर्म कर दी है। वैसे अगर तुम्हें लग रहा है कि सुनील और अक्षय मिलकर तुम्हें बोर कर देंगे तो तुम गलत हो। याद करो उनकी मोहरा, दे दनादन और हेरा फेरी जैसी फिल्में जो जिसमें ये साथ में काम कर चुके हैं और हमें खूब एंटरटेन कर चुके हैं। तो भाई ये जोड़ी स्क्रीन पर कमाल करने वाली है। और तीसरा सबसे बड़ा अपडेट ये है कि Jackie Shroff इसमें एक नेगेटिव कैरेक्टर प्ले करने वाले हैं। हाँ, Jackie Shroff वही कैरेक्टर प्ले करने वाले हैं जो पहले संजू बाबा को दिया जाने वाला था, लेकिन उनके पास टाइम नहीं था, कुछ रीजंस थे उनके अपने, जिसकी वजह से ये कैरेक्टर Jackie Shroff को पकड़ाया गया। और तुमने तो देखा ही है यार, Jackie Shroff को हमने पहले भी कॉमेडी करते हुए देखा है हाउसफुल 3 में, तो यहाँ पर उनके कैरेक्टर को देखना अपने आप में एक इंटरेस्टिंग चीज होने वाली है। वैसे अगर तुम जानना चाहते हो कि भाई इस मूवी में कौन किसकी हीरोइन बनने वाली है, कौन किसके अपोजिट होगा, तो ये भी मैं तुम्हें बता देती हूँ। Akshay Kumar के साथ दिशा पाटनी नजर आएंगी, Jackie Shroff के साथ रवीना टंडन। ये अपने आप में कुछ बढ़िया निकल कर आ रहा है।
ओ सोलो परफॉर्मेंस हो रहा है।
और जैकलीन फर्नांडिस Sunil Shetty के साथ नजर आ सकती हैं। तो ये कुछ इनसाइड अपडेट थी जो मैंने तुम्हें बता दी है। बाकी यार मूवी का बजट ना सौ करोड़ के आसपास है। अब इतने सारे स्टार्स हैं तो भैया मेकर की जेब तो ढीली होगी ही ना। अब मैं ये सोच रही हूँ कि बड़े मियाँ छोटे मियाँ की तरह क्या ये मूवी अपना पैसा बर्बाद करेगी या फिर जो Akshay Kumar का कैरेक्टर हम देखना चाहते हैं, वो कॉमेडी वर्जन जो हम उनका देखना चाहते हैं वो हमें इंप्रेस करके जाएगा या फिर नहीं।
कोरस में गा रहे हैं ना हम लोग मिलके।
तू सोलो गा सबकी आवाज में गा।
समझेगी नहीं।
इसका एक टीजर टाइप गाना कुछ रिलीज किया गया था जो मुझे कुछ खास पसंद नहीं आया था। बाकी तुम लोग बताओ कि तुम्हें इस मूवी से कितनी उम्मीद है। मैं मिलूंगी तुम्हें नेक्स्ट वीडियो में, तब तक तुम filmy jaat girl को सब्सक्राइब कर लेना, इस वीडियो को लाइक और शेयर कर लेना।